इस वीडियो में हम आपको पार्कर और पार्कर सौर प्रोब के बारे में बताने जा रहे हैं। काफ़ी इम्पोर्टेंट टॉपिक है एग्जामों के दृष्टि से। तो स्टार्ट करते हैं कि पार्कर और प्रोब हैं क्या। तो सबसे पहले देखते हैं इसका पॉइंट फर्स्ट है, पार्कर सौर प्रोब नासा द्वारा पहली बार सूर्य के अत्यंत निकट जाकर उसके अध्ययन हेतु प्रस्तावित मिशन है। यानी पार्कर सौर प्रोब एक मिशन है। क्या करेगा ये? ये पहली बार सूर्य के अत्यंत निकट जाकर उसके अध्ययन है, करेगा। नेक्स्ट है, यह मिशन नासा के लिविंग विद स्टार कार्यक्रम का एक हिस्सा है। ये किसका हिस्सा है? लिविंग विद स्टार कार्यक्रम का एक हिस्सा है। नेक्स्ट पॉइंट है इसका, पार्कर सौर प्रोब मिशन जुलाई अगस्त 2018 के मध्य नासा के फ्लोरिडा स्थित केनेडी स्पेस सेंटर से डेल्टा फोर हैवी परीक्षण यान द्वारा अंतरिक्ष में भेजा जाएगा। और इस उद्देश्य जो ये मिशन है इसके उद्देश्य क्या हैं तो ये देखते हैं। इसके उद्देश्य सौर फर्स्ट है सौर पवन के स्रोतों पर प्लाज्मा और चुंबकीय क्षेत्र की संरचना और गतिशीलता का पता लगाना। दूसरा है उस ऊर्जा का पता लगाना जो प्रभामंडल को ताप देती है और सौर पवनों को गति प्रदान करती है। काफ़ी इंपॉर्टेंट पॉइंट है कि उस ऊर्जा का पता लगाना जो प्रभामंडल यानी कोरोना को ताप देती है तथा सौर पवनों सोलर विंड्स को गति प्रदान करती है। थर्ड पॉइंट है इसका, यह पता करना कि कौन से तंत्र ऊर्जाशील कणों को गति प्रदान करते हैं, यानी जो ऊर्जा से होती है उन कणों को गति कौन प्रदान करता है। अंतरिक्ष यान का नामकरण, इस अंतरिक्ष यान का जो नामकरण है प्रसिद्ध अमेरिकी खगोलविद यूजीन न्यूमैन पार्कर के नाम पर किया गया है। कहाँ के अमेरिकी? अमेरिकी खगोलविद यूजीन न्यूमैन पार्कर, इन्हीं के पार्कर नाम से इसका नाम किया गया है। और इन्होंने वर्ष उन्नीस सौ अट्ठावन में सर्वप्रथम सौर पवनों की मौजूदगी की भविष्यवाणी की थी। काफ़ी इंपॉर्टेंट है, इस पॉइंट को भी याद रखना कि उन्नीस सौ अट्ठावन में सर्वप्रथम सौर पवनों की मौजूदगी की भविष्यवाणी इन्होंने ही की थी, यानी पार्कर ने ही की थी। और यह यान संभवतः 19 दिसंबर 2024 तक सूर्य के वातावरण में प्रवेश कर लेगा। नेक्स्ट, यह यान चुंबकीय क्षेत्र, प्लाज्मा, ऊर्जावान कणों तथा सौर पवनों की छवि का अध्ययन करने के लिए चार उपकरणों से लैस होगा। और यह अब तक का सर्वाधिक गति वाला मानव युक्त डिवाइस होगी, जिसकी गति सूर्य के नज़दीक पहुंचने पर लगभग 200 किलोमीटर प्रति सेकंड हो जाएगी। तो काफ़ी इंपॉर्टेंट इसको याद रखना है, ये सबसे सर्वाधिक गति वाला मानवयुक्त डिवाइस होगी जो सूर्य के नज़दीक पहुंचने पर भी लगभग 200 किलोमीटर प्रति सेकंड इसकी रफ्तार हो जाएगी। और इसे कुछ और भी पॉइंट हैं।
कार्बन कंपोजिट यानी कार्बन फाइबर तथा ग्रेफाइट पदार्थ से निर्मित इस यान का 4.5 इंच यानी ग्यारह पॉइंट तैंतालीस सेंटीमीटर और मोटा आवरण 1370 डिग्री सेल्सियस तक तापमान सहन करने में सक्षम होगा। तो इस जो मिशन का है काफ़ी इंपॉर्टेंट है इस यंत्र के बारे में कि इसका तापमान सहन करने की क्षमता कितनी होगी, 1377 डिग्री सेल्सियस तक तापमान सहन करने में यह सक्षम होगा। और इस मिशन से लाभ क्या होंगे, यानी जो मिशन चालू है इस मिशन के लाभ क्या हैं, तो ये दो पॉइंट यहाँ पे दिए हैं। सूर्य पृथ्वी के सबसे निकट स्थित ये ऐसा एकमात्र तारा है जिसका हम करीब से अध्ययन कर सकते हैं, यानी इस मिशन से ये लाभ होंगे कि सूर्य की पृथ्वी के सबसे निकट स्थित एक ऐसा तारा है जिसका हम करीब से अध्ययन कर सकते हैं। दूसरा, सूर्य पृथ्वी पर जीवन हेतु प्रकाश तथा ऊष्मा का स्रोत है। इसका अध्ययन पृथ्वी पर जीवन के विकास को समझाने में सहायक होगा। नेक्स्ट, अन्य महत्वपूर्ण इसके बारे में जो तथ्य हैं वो इस प्रकार हैं। सर्वप्रथम कॉपरनिकस ने यह सिद्धांत प्रतिपादित किया कि सूर्य ब्रह्मांड के केंद्र में है तथा पृथ्वी उसकी परिक्रमा करती है। और दूसरा है, द्रव्यमान के अनुसार सूर्य के संगठन में लगभग 70.6 प्रतिशत हाइड्रोजन एवं 27.4 प्रतिशत हीलियम शामिल है। काफ़ी इंपॉर्टेंट है कि सूर्य के संगठन में लगभग 70.6 प्रतिशत हाइड्रोजन और 27.4 प्रतिशत हीलियम शामिल है। काफ़ी इंपॉर्टेंट है, ये आपको याद रखना है। और सूर्य के निम्न क्षेत्र होते हैं वो यहाँ पे बताए गए हैं, छः छह क्षेत्र होते हैं सूर्य के। कौन कौन से? पहला है केंद्रीय भाग, दूसरा है विकिरण क्षेत्र, तीसरा है संवहनी क्षेत्र, चौथा है दृश्य सतह या फोटोस्फीयर, और पांचवा है क्रोमोस्फीयर, और छठा है बाह्यतम क्षेत्र कोरोना। तो ये वीडियो आपको कैसा लगा है इसके बारे में हमें ज़रूर बताएं। ऐसे वीडियो हमें बनाने चाहिए कि नहीं, क्योंकि प्रयास हमारा है और आपको बताना है ये प्रयास कैसा है रहा है, अच्छा है, आपके लिए कुछ जानकारी मिल रही है आपके लायक कि नहीं मिल रही है। ठीक है, ओके।